उसने मेरी नाख में दम करके रखा है, उसने मेरी नाख में, मैं एक्जामल दे रहा हूँ, उसने मेरी नाख में, अब बंदा देशी कैसे बोलेगा, रब बोल, नहीं, देशी में नहीं, अंग्रेशी में, उसने मेरी नाख में दम कर रहा है, कैसे बोलेगा बंदा, उस मतलब he, he, dum नाख मतलब नोज, he, बुलागर में नोज, आप समझे रहे मेरी बात, अगर हम इसको यहाँ ऐसे लिखेंगे, तो बेड़ा कर रहे हैं, तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ, जो आर्डे इंग्लिज बोली गई है, वही सीखनी है, तो इसको हम जो लिखते हैं ना, उसने मेर नाख में क्या किया है, अगर हम इसको यह करेंगे, ट्रस्टेंट, he, आप समझे रहे हैं, he, मतलब उस, क्या वो, dum, बुलॉक्ट, मेरी नाख, या तो यह तो यह बन्दा देशी लिखता है, देखना, he, बुलॉक्ट माई, उसने मेरी नाख बंद कर दी, अब उसने मेरी नाख में दम किया कुछ और था, यहां कहता है, उसने मेरी नाख भी बंद कर दी, दूसरा, he has put an obstacle in my nose, उसने मेरी नाख में कुछ डाल दिया, जिससे में सांस ले नहीं खत्म हो गया, मतलब ऐसे अंग्रेजी, अब इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो अंग्रे अब इसलिए, तो अगर आपने अंग्रेजी बोलनी है, अलो, क्यों आपने इस शोर में जाकर रखा है, उस बंदे ने तुम मेरी नाख में दम कर रहा है, he has hit my nose, Mr. Arun has hit my nose, Mr. नाम क्या है, Mr. Ajax has hit my nose, उसने मेरी है, यह अंग्रेजी है, तो यहां पर हम spoken English में यही चीज़ सीखेंगे, जो आप फर-फर अग्रेजी बोलना शुरू कर देंगे, listening and practice, दूसरा है, learn phrases, third, don't translate, मैं आपको बताता हूँ, एक चीज, तीसरा मैंने कहा, पाजी, तीसरा मैंने कहा, don't translate, क्या मतलब इस चीज़ का, पहले दोस्वाज में आगे, मिलके बोलो, तीसरा पॉइंट जो है, don't translate, उसका मतलब क्या है, अगर मैं बात कहूंगा, for example, आप, रोड के, लेफ साइड, चलिए, आप रोड के लेफ साइड, आप रोड के, लेफ साइड चलिए, जड़ा चेंज किजी इसको, आप रोड के लेफ साइड चलिए क्या आएगा अगर बंदा इसको ट्रनस्टेट करने बैठेगा सुनो वो लिखेगा आप का मतलब यू रोड का मतलब रोड के मतलब आफ लेफ साइड वोक अगर वो ये अंग्रेजी करेगा बता उसका इलाज क्या है वासने आ रही है उसने क्या किया इट्रनस्लेट किया देशी को उसने भी देशी बनाया वो देशी को बोला अंग्रेजी बोलागा मैंने बोला आप रोड के लेफ साइड चलिए आपको बोला यू रोड का बोला रोड के का मतलब लेफ साइड का चलिए का वोक ये ग्रेमर सही ये स्पोग ये सही अब इसको सही कैसे करेंगे बोलो वोक शेबाश let you walk on the left side of road बस में आ रही है let you walk on the left side of तो तीसरा point याद रिखना है पहला है reading, listening and practice second है phrase learn करना तीसरा है translate नहीं करना है कुछ लोग आते हैं ना पूछने के लिए sir मैंने तो उर्दू में ये बड़ा हिंदी में translate करो अरे translation का उर्दू हिंदी grammar अलग है, words का syntax अलग है, words कहां कहां बैठे कर वो अलग है, देखो, ये उर्दू में लिखा आप road के left side चलिए, पहला आप आये फिर क्या है, बोल फिर क्या है road लेकिन English में थोड़ी है इसा आया तो तीसरा point क्या है कि हमने इसको translate नहीं करना अब मैं आता हूँ, असने मुद्दे पर जो हमारा topic है हालेट जुरूरी है ये suggestion दे रहा है, suggestion देने के लिए इसलिए यहाँ पर let आगे है तो यहाँ पर इस workshop में हम क्या सिंगे, why English spring can be difficult difficult क्यों लग रही है क्यों लग लग रही है, बताओ सबसे पहला difficulty यह लगती है हम बोलने में शर्माते है पहली बात hesitation की आती English है हमको लेकिन हमारे पास communication cycle कमजोर है हम hesitate करते है body language नहीं है expression नहीं है eye to eye contact नहीं है, यह चीज़ी हमारे पास कमी है उसके बात what you can do to become more fluent मैंने वो tips हमको बताया है कैसे हम more fluent बनेंगे and we will do plenty of speaking आगे चलो देखो what can make speaking difficult what is this hesitation जाइए उसके पाद पहला क्या step है बोलो listening a conversation is only 50% of you conversation कितना है 50% क्या है बोलो 50% ही conversation है उसके बाद क्या है उसके बाद listening 50% सिर्फ बोलना है बोलना सुनना क्या है नहीं मुझे बताओ अगर आप 100% आप ही सुनाएंगे आगे वाला क्या बोलेगा वो 100% सारा सुन रहा है आपने बोलने का मोका ही दिया है तो आपने करना क्या है आपने जब बोलना है उसको ही मोका देना है तो रीडिंग कितना 50% लिस्टिंग कितना अगर आपको पहले समझ ही नहीं आया कि बंदा बोल क्या रहा है जवाब क्या दोगे मैंने पूछा आपको वाट आपने दोइंग अगर बंदा आगे वाला नहीं समझेगा जवाब मिलेगा ठीके इसका मतलब है इन और टो आंसर वी नीड टो अंडरस्टैन फर्स वाट ही और शी है स्पूक क्या बोला गया है वो समझने के बाद क्या करना है हम बोल सकते हैं पहला स्टप क्या बोला है डिकोडिंग समझना आपने मुझे क्या बोला करने के बाद मैं इसको मीनिंग वाई सोच रहा हूँ सर सर ने बोला है हाव आई यू हाव आई यू इसका मतलब सर मुझसे मेरी तबियत पूछ रहे है मतलब आपकी तबियत कैसी है हेल्थ कैसी है सो ये क्या है ये आपने इसको डिकोड किया क्या किया अच्छा स्पीड अब स्पीकर अगर बंदा इतना तेज बोल रहा है अब जितना वो तेज बोल रहा है आपने उसकी जो स्पीड उसको पगड़ा ही नहीं तब भी आप बास समझेंगे होता है ना इसा कि जब आपके स्थामने कोई लेंग्विज है जिसमें जो आपके लिए सेकेंड लेंग्विज जो फर्स लेंग्विज एक बंदा बहुत तेज से उर्दू बोलता है आपको समझ में आएगा मैं बलता हूँ आपके मस्तक्बिल में आपका हाल आपके तबियत कैसे होगी आप मैंने ऐसे वोर्ड बताए इस बंदे को समझें नहीं है हलाएं कि उर्दू बोलने वाला है क्यों एक तो मैंने तेज दिस बोला उपर से वोर्ड ये वैसे बोले जो आपने सुनी नहीं थे समझ में आया कुछ नहीं है इसको मतलब ये है कि सुपोकुन इंग्लिश के लिए सबसे बड़ी बात ये है कि जो बोल रहा है उसकी स्पीड को एनलाइज करना आप बोलने वाले को तो नहीं नहीं बोल सकते हैं आईसा करो हमने क्या करना है हमने अपनी listening skill को बढ़ाना है हमने घर पे जाना है निव्स हो English में सुनना शुरू कर देना है अपने बात अच्छा Google पे आपने एक passage लिखा फिर आता है फिर आता है रीड आउर ता passage आपने रीडिंग पे लगा दिया वो खुद बोलेगा आप सुनेंगे फिर जितना वो तेज दित बोलेगा आपके कान सुनना शुरू कर देंगे और चीज़ों को अनलाइज करना शुरू करेंगे कि भई पहले पहले दिन आपको लगेगा कि मैंने उस पूरे passage में चार वर्ड समझ में आगए लेकिन अगले दिन उसी को सुनोगे चार के मतले आठ समझ में आएंगे फिर पूरा पैसे समझ में आ जाएगा इसका मतलब है प्रेक्टिस ज़रूरी है कि लिस्टी लिस्निंग की फिफ्टी परसंट क्या है लिस्निंग बोलो अब मालीजी मैं कहता हूँ there are three people who are going to throw a ball क्या सुन में आए कुछ सुन में आए अब देखो accent में भरक है मैंने पहले कहा कि there are three people क्या there are three people who throw a ball through the tunnel सुनो जांसे there are three people who throw a ball through a channel अब जितना में तेज उसको बोला था आपको एक पर सुन नहीं आया था क्यों accent का फरक है अगर मैं ऐसे बढ़ता है there are three people who throw a ball through the tunnel सुन में आया क्या आपके जो accent बोलते हो उसी accent ने बोला आपको match कर गया इसका मतलब यह है कि spoken English के लिए जहां पर listening ज़रूरी है वहाँ उस बंदे का accent pronunciation वो किस लहजे किस तलफ़ुज में बोलता है लफज को आपको सुन आ रहा है एक होता है throw क्या होता है throw का मतलब फैंग ना एक होता है through throw and through कितना फ़रक है throw and यह आपने अलफासों को जाचना है समयारा एक्सेंट बच्छी समयारा पहले speaking बढ़ानी है practice करना है सुनना ज्यादा है 50% क्योंकि listening है उसके बाद आप समझना शुरू करेंगे speaker की speed को देंगे उसके बाद accent उसके बाद सुना आगे पहला step क्या है बोलो वही जो मैं बोर रहा हूँ है इसके इलावा कोई अंग्रेजी नहीं है यह grammar नहीं है कि सारा practice का मामला है reading, listening and practice 10 से 15 मिनट प्यारे बच्चों आपकी practice होनी चाहिए hurly-wolly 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 एक phrase है क्या है अब मेरे को पता नहीं न मतलब तो यह कह रहा है अंग्रेज का बच्चा learn frame when you don't understand उस phrase को learn करना है अंग्रेजी मेरी जबान तो है यह नहीं hurly-wolly मेरे दादू ने धुड़ी बोला था hurly-wolly hurly-wolly का मतलब होता है busiest क्या होता है जब इनसान बहुत ही busy हो यह दिन जो सबसे ज़्यादा बीजी हो क्या बलते है hurly-wolly तो हम्या रहा है most busy this market is hurly-wolly अब अंगर अंग्री ने बोलेगा yo bro this market is hurly-wolly अब क्या बोलेगा hurly-wolly अब साज़ रहे है साज़ रहे है आप जो फ्रेज हमें नहीं आती है we have to learn that I do not quit follow excuse me I'm sorry I didn't understand that could you repeat that please could you say that again please could you slow down a bit please did you mean if I understand correctly could you rephrase that please यह ऐसी phrases है जो अक्सर हमें अंग्रीजी में या ज़ूरत बढ़ती है मालो मैने आप से बोलना है कि मुझे pen दे दो मुझे हमें कैसे बोलूँगा मुझे pen दे दो नहीं तो देसी में होगा कैसे बोलेंगे could you please give me a pen for one minute जिसके अंदर अकड है वो सीखता कुछ जिसे हम बोलते हम है कुछ तो सीखेंगे कुछ नहीं सीखने के लिए अपने आपो खाली करके आना पड़ता जब मुझे लगेगा आप खाली है तब ही हम चीज़े सिखाएंगे वरना आप feel देंगे कि हमें सब आता है तो फिर सिखाएंगे कैसे how are you आपकी तबियत how do you feel एक होता है how are you doing एक होता है what are you doing what are you doing में बोलते है तुम का काम कर रहे हो तुम क्या काम how are you doing में बताओ तुम आज कल कैसे हो तुमारा जिंदगी का आज कल गुजर बसर कैसा होता है बसमयार की नहीं आरे बोलो मिलके जोर से बोलो एक होता है how are तुम कैसे हो एक होता है how are you doing ये भी वही है how do you feel तीनु से में अब माली जी मैंने आउसे बूचा how are you बोलिये I am fine hesitate नहीं करना है डरना नहीं है तब से पहले hesitation को खत्म करना है how are you आगे बोलना है pretty good pretty अब उसमयार बज्जे how are you अगर जब बोलना हो मैं ठीक हो I am fine I am fine I am quite well देखो अगर आप बोलेंगे ऐसे करते I am I am fine ठीक है तो सीदे बोलेंगे I am fine I am अगर इसको गंडर्ट लेंगे I am fine क्या बोलेंगे ने फिर I am नहीं बोलेंगे गंडर्ट है ना I am fine I am I am fine I am मिल के बोलना I am fine समय रहा है how are you I am fine how are you how are you doing I am pretty good I am quite well I am awesome बसमे बसमे रही है अगर आप ठीक्टिस करना शुरू करो बोलो I am gonna tell you Hey Hello, Hi How are you I am fine How are you doing कैसा गुदर बस हो रहा है आप सार बहुत बढ़िया हो pretty good क्या I welcome you all to Job Sattah A rising name in the field of education आप समय रही है थोड़ा फिर तीखे तीखे अलफाज में ना आँखें करके Hello, Hi Of course I love you ये जो है आप समय रहा आँखें भी बहुत कर देती है Hello, Hi एक देखो आप मैं इसको बोलूँगा Hello, Hi ये आगी से बोलेगा No, Hello, Hi अब ये अन्दाज होता है बात कहनी है कहनी एक होता है Please give me a pen एक होता है Could you please give me a pen एक हो ये facial expression से बन्दा कहता है यार तू जान भी ले ले अन्दाज होता है तो इसलिए हम सब को शिखाएंगे यहां पर So I wish you all the best and God bless you all 5 जिन आप देदीजिए 5 जिन के बात ये करेंगे और जितने भी आपने कलीक्स बगरा है बोलिए अगर आपको अच्छा लगा तो अब शुरूबात है ना कल फिर पढ़ेंगे फिर पढ़ेंगे दो जिन आप ट्राइल ले लीजिए उसके बाद से